Hey English learners, phrasal verbs की सीरीज़ में आपका स्वागत है, जिसका आज है Day 4। Day 4 में हम ब्रिंग से रिलेटेड phrasal verb सीखने वाले हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनको मैं समझा देती हूँ कि phrasal verbs आखिर है क्या। वर्ब के साथ जब प्रेपोजिशन या फिर एडवर्ब आता है तो phrasal verb बन जाता है और उसका मीनिंग जो वर्ब का होगा वो चेंज हो जाएगा। लाइक गिव, गिव एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है देना। जैसे ही इसके साथ प्रपोजिशन जुड़ती है अप, इसका मीनिंग चेंज हो जाता है, कोशिश करना छोड़ देना या फिर त्यागना। इसलिए phrasal verbs पढ़ना बहुत ज़रूरी है ताकि हम सेंटेंस का सही मीनिंग समझ पाएँ। ब्रिंग एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है लाना। इसकी फर्स्ट फॉर्म ब्रिंग ही होती है, सेकंड ब्रॉट और थर्ड फॉर्म भी इसकी ब्रॉट ही होती है, जिसे हम पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं। तो ये है ब्रिंग वर्ब। अब लेकिन हम बात कर रहे हैं phrasal verb की, तो यहाँ पर कुछ डिफरेंट मीनिंग के साथ ही आएगी। तो पहला है bring about. अब bring about का सीधे मीनिंग होता है कुछ अचीव करना, कुछ पा लेना, हासिल करना, कुछ मिलना। कैसे मिलना, कैसे हासिल करना, ये एग्जाम्पल से समझते हैं। सेंटेंस है better cultivation of soil will bring about better crops. अच्छी मिट्टी की जुताई जब होती है तो उससे अच्छी फसल पैदा होगी, यानी मिट्टी की अच्छी जुताई से अच्छी फसलें मिलेंगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। You can bring about your goal only by hard work. सिर्फ कठिन परिश्रम से ही तुम अपना लक्ष्य हासिल कर सकते हो। bring about your goal, अपना लक्ष्य हासिल कर सकते हो। Pranayama will help you to bring about mental peace. Pranayama आपको मानसिक शांति पाने में मदद करेगा, अचीव करने में मदद करेगा, bring about. नेक्स्ट है bring out. पहले था bring about, अब bring out कुछ बाहर लाना, यानी कि लॉन्च करना, बाजार में उतारना। इसका मीनिंग आता है जैसे कंपनी अपने प्रोडक्ट्स कुछ बाजार में निकालती रहती है, उनको bring out करना कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, He intends to bring out his new book. वह अपनी नई किताब बाजार में लाना चाहता है, यानी कि पब्लिश करना चाहता है, बाजार में उतारना चाहता है। Next, Apple brings out a new iPhone every year. Apple हर साल एक नया आईफोन बाजार में उतारता है। ब्रिंग्स आउट ही अपने आप में पूरी बात कहता है कि बाजार में उतारता है। क्लियर? अलग से बाजार को मेंशन करना ज़रूरी नहीं है। We are trying to bring out the talents of these children. हम इन बच्चों की प्रतिभा को बाहर लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये इसका सिंपल यूज़ है, bring out, बाहर लाना।
bring round, bring माने लाना, राउंड यानी अपने चारों ओर कुछ घुमाना जो आपके पक्ष में हो, यानी कि परसुएड करना, कन्विंस करना, राजी कर लेना, मना लेना। एक दूसरा मीनिंग भी होता है ब्रिंग टू सेंसेस, यानी कि होश में लाना। इसका भी एग्जाम्पल देखेंगे। पहले परसुएड का देखते हैं। I am sure Aman will bring her round to come to the party. मुझे यकीन है कि अमन उसे पार्टी में आने के लिए मना लेगा, यानी उसे कन्विंस कर लेगा, bring round. Next, at last I brought him round to my opinion. At last यानी अंत में मैंने उसे अपनी राय में शामिल कर लिया। कहने का मतलब है वो मेरी राय को मान गया, पहले नहीं मान रहा था। Doctor brought the patient round. Doctor मरीज को होश में लाया या लेकर आया, ये होश वाला था। नेक्स्ट है bring up. Very simple, bring up का मतलब होता है रेयर, यानी कि पालन पोषण करना, जो हमारे माँ बाप करते हैं। Examples, she brought up her son very well. उसने अपने बेटे का पालन पोषण बहुत अच्छी तरह से किया है। ब्रॉट अप पास्ट की बात है तो ब्रॉट अप। नेक्स्ट देखिए, I was brought up in a disciplined and a very strict family. मेरा पालन पोषण एक अनुशासित और बेहद सख्त परिवार में हुआ है। पालन पोषण, brought up, bring up, clear है, सिंपल है। नेक्स्ट देखते हैं bring on, जिसका मीनिंग होता है टू कॉज समथिंग, यानी किसी की वजह बनना, किसी के होने का कारण बनना। देखने में तो सेंटेंस में आपको लाना ही दिखेगा, लेकिन वो किसी कारण से होगा। एग्जाम्पल से समझ आएगी बात। Good rain will bring on the crops. अच्छी बारिश फसल लाएगी। फसल तभी पैदा होती है जब उसे एक अच्छी बारिश मिलती है। ज़्यादा बारिश या कम बारिश दोनों ही तरीके से उसके लिए नुकसानदेह होती है। Next sentence, polluted air can bring on an asthma attack. प्रदूषित हवा अस्थमा का अटैक ला सकती है, ये इसका कारण हो सकती है, bring on. Next one is bring forth. Bring forth का मीनिंग होता है टू प्रोड्यूस समथिंग, कुछ पैदा करना, उत्पन्न करना, उत्पादन करने के लिए भी आता है और जन्म देना के लिए भी आता है। जन्म देना किस सेंस में, ये भी आपको एग्जाम्पल से समझ आ जाएगा। In my garden many trees are bringing forth fruits. मेरे बगीचे में कई पेड़ फल दे रहे हैं, यानी फलों का उत्पादन कर रहे हैं। Next, I need a person who could bring forth some creative ideas for my business. मुझे एक ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत है जो मेरे व्यवसाय के लिए कुछ रचनात्मक विचार ला सके, उनको पैदा कर सके, उत्पन्न कर सके। Next, poverty brings forth malnutrition. गरीबी कुपोषण को जन्म देती है। अब आप समझ गए होंगे किस सेंस में बात हो रही है। Injustice brings forth crime.
अन्याय अपराध को जन्म देता है। Brings forth. Moving to the next one, number seven पर है bring home. देखिए ब्रिंग माने लाना, होम माने अपने घर, घर लाना यानी कि कुछ जान पहचान करेंगे। कहने का मतलब है टू मेक वन अंडरस्टैंड यानी कि अवगत कराना, किसी को बताना। अब कैसे अवगत कराएंगे? अब जिसको भी आप अवगत कराएंगे उससे पहले टू लगाना है। एग्जाम्पल्स देखिए, he brought home to me the danger I was in. उसने मुझे अवगत कराया कि मैं किस खतरे में था। तो मेरे जिसको अवगत कराया उससे पहले टू लगा है, ये ध्यान रखना है। Next, bring home to yourself with these books, your exams are near. इन पुस्तकों से खुद को अवगत कराओ, तुम्हारी परीक्षा निकट है। यानी कि आप पढ़ाई शुरू कर दो, किताबें खोल लो, इनसे जान पहचान कर लो। I brought home to Adrika her faults. मैंने आद्रिका को उसकी खामियों से अवगत कराया, मैंने उसे उसकी कमियां बताई। Moving to the next one, bring forward. Bring forward का मीनिंग होता है, एक सिंपल मीनिंग होता है प्रस्ताव रखना यानी कि प्रपोजल रखना। दूसरा मीनिंग है to move something to an earlier date और टाइम। कोई मीटिंग या इवेंट एक शेड्यूल टाइम से पहले कराना, उसको हम ब्रिंग फॉरवर्ड बोलते हैं। इस मीनिंग को भी क्लियरली अभी समझेंगे, पहले ज़रा प्रस्ताव रखने का एग्जाम्पल देख लेते हैं। The government will bring forward the new act next week. अगले हफ्ते सरकार नया कानून लाएगी, या फिर कह सकते हैं कि नए कानून का प्रस्ताव रखेगी। अब ज़रा दूसरा मीनिंग समझिए। एक पर्सन है, अगर वो फॉरवर्ड की बात करें तो अपने से आगे की बात करेगा। फॉरवर्ड यानी कि आगे की डायरेक्शन में बढ़ना, यही तो फॉरवर्ड का मीनिंग होता है। और ब्रिंग का मीनिंग क्या होता है? लाना। अब जब कोई चीज़ लाएंगे तो वो फॉरवर्ड टर्न हो जाएगा, यानी कि आप अपनी ओर ला रहे हैं। अब फॉरवर्ड आपकी तरफ हो गया, अब अपनी ओर ला रहे हैं तो समय से पहले ला रहे हैं। एक मीटिंग है आपकी जो दो बजे शुरू होनी है, लेकिन आप चाहते हैं कि वो दो बजे से पहले हो जाए, यानी कि ब्रिंग फॉरवर्ड हो जाए। तो इस तरीके से हम ब्रिंग फॉरवर्ड का यूज़ करते हैं। लेकिन मैंने बहुत लोगों को देखा है, नाइन्टी परसेंट लोग इसका गलत यूज़ करते हैं। वो कहते हैं कि समय आगे बढ़ा देना, वो गलत यूज़ है। देखिए एक मीटिंग है जो वो मंडे या ट्यूसडे होने वाली है, लेकिन मंडे कोई काम है और हम चाहते हैं कि वो मीटिंग संडे हो जाए, तो इसे कैसे बोलेंगे? I am going to abroad on Monday, can we bring it forward to Sunday? मैं सोमवार को विदेश जा रहा हूँ, क्या हम यह रविवार को रख सकते हैं? यानी जिस मीटिंग की बात हो रही है वो हम उससे पहले रख लें।
क्लियर? नेक्स्ट है bring down. इसका मीनिंग वही आएगा, ब्रिंग यानी लाना, डाउन नीचे, किसी को नीचे गिराना, किसी को कम करना। अब क्या कम करना, एग्जाम्पल से समझ आएगा। This scandal can bring down the government. यह घोटाला सरकार गिरा सकता है, सरकार को नीचे गिरा सकता है, bring down कर सकता है। Next, he has a high fever, put wet strips to bring down the temperature. उसे तेज बुखार है, तापमान कम करने के लिए गीली पट्टी रखो, यानी टेम्परेचर को bring down करो। Don't invest in this company because shares of this company could bring down. इस कंपनी में इन्वेस्ट मत करो क्योंकि इस कंपनी के शेयर नीचे जा सकते हैं। Could bring down, नीचे जा सकते हैं, गिर सकते हैं। Clear? Moving to the next one, bring back. Bring back, bring माने लाना, बैक माने वापस, लेकिन क्या? यादें वापस, कुछ याद आना, याद दिलाना। Examples, listening old songs brings back memories. पुराने गीत सुनना यादें ताज़ा कर देता है। एक सॉन्ग भी है मेमोरीज bring back you, यानी कि यादें तुम्हारी याद दिलाती हैं। नेक्स्ट है he brought back me about the meeting. उसने मुझे मीटिंग की याद दिलाई, मैं तो बिल्कुल भूल ही गई थी, उसने मुझे याद दिलाई। नेक्स्ट है हमारा phrasal verb bring off. इसका मीनिंग थोड़ा अलग है, तो ये याद कर लीजिएगा ध्यान से। एक मीनिंग होता है सक्सेस यानी कामयाब होना, और दूसरा मीनिंग होता है इसका रेस्क्यू। दोनों के ही एग्जाम्पल देखेंगे। चलिए पहले का देखते हैं। If you work hard you can bring off in your field. अगर तुम कठिन परिश्रम करते हो तो अपने क्षेत्र में कामयाब हो सकते हो, bring off हो सकते हो अपने फील्ड में। Next, 40 workers were brought off from the tunnel. सुरंग से 40 श्रमिकों को निकाला गया, उनका रेस्क्यू किया गया, बचाया गया, brought off. He could bring off in his business but he didn't listen to me. वह अपने बिजनेस में कामयाब हो सकता था लेकिन उसने मेरी बात नहीं मानी, यानी कि उसने मेरी बात नहीं सुनी। अब देखते हैं अपना लास्ट फ्रेज आज की वीडियो का, bring away. लेकिन मीनिंग बिल्कुल अलग है, जैसा देखने में लग रहा है वैसा नहीं है। मीनिंग है इसका सीखना, यानी कि लर्न करना। Examples, I brought away many dishes from my cooking classes. मैंने अपनी पाक कला की कक्षाओं से बहुत सारे व्यंजन सीखे हैं, यानी कि बहुत सारी डिशेस बनाना सीखा है। Next, You can bring away working online. तुम ऑनलाइन काम करना सीख सकते हो, लर्न कर सकते हो, bring away कर सकते हो। गाइस, ये थी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी है COMMENT करके ज़रूर बताइए। आपके COMMENT हमें मोटिवेट करते हैं, जिससे हमें आगे काम करने के लिए एनर्जी मिलती है। प्लीज़ वीडियो को LIKE कर दीजिए थोड़ा सा समय निकाल कर। नए हैं तो SUBSCRIBE करिए। Thanks for watching the video. Bye bye, take care. जय हिंद, जय भारत।